आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कुवन नारायन की कविताओं पर कुवन नारायन की दो कविताएं कक्छा 12 की किताबों में शामिल हैं कई जगों पर शामिल है वैसे तो आज हम दो कविताओं पर जिन पर चर्चा करने जा रहे हैं वे दो कविताएं हैं कविता के बहाने और बात सीधी थी पर कुवा नारायन का परिचाय आप पहले ही जान चुके हैं आप को हमने पहले ही परिचित करा दिया है कुवा नारायन है कौन तीसरा सब्तक में शामिल है इनकी कविताएं तो वो सारे परिचे से आप वाकिफ हैं, आप उसको याद करिए, अब उसके आगे बढ़ करके अब इन कविताओं पर हम चर्चा करते हैं, कुवा नरायन की अभी हाल ही में मृत्य हुई है 2017 में, आप इन दो कविताओं को पढ़ने से पहले, इनकी दो पंक्तियों पर हम चलत आप सोचिए ये बात जो कवि कह रहा है, जो उसकी पंक्तिया है, कविता उसके लिए क्या है, जैसे हर बार खुलती होई किताब हो, हर बार खुलती होई कोई दुनिया हो कविता के बारे में आज के समय में कहा जा रहा है जो पहली कविता है कविता के बहाने उस पर वगर मैं चर्चा करूँ जो इन दीनों संग्रह में इनके संकलित है इनके बहुत सारे संग्रह है जिसका जिकर हम पहले उनके परिचय में कर चुके हैं तो इन दीनों संग्रह में ये कविता संकलित है, जिसका नाम है कविता के बहाने, कभी कविता पर किस तरह से सोचता है, कविता उसके लिए क्या माइने रखती है, और कविता पर आज किस तरह से सोचा जा रहा है, यह सोचने और समझने का मौका देती है, यह कविता, अपने आप में और बहुत सुन्दर विंबों के माध्यम से तो पहली बात जो कविता के में कही जा रही है आप इसको शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि आज इस तरह के स्थिति है अगर मैं आप से पूछूँ आप हिंदी पढ़ते हैं या इंग्लिश पढ़ते हैं इतना ज्यादा आगे बढ़ चुका है तो लोगों को एक भ्रमशा होने लगा है लोगों को यह लगने लगा है कि कविता मर जाएगी कविता खत्म हो जाएगी आने वाली दुनिया में कविता का सैद भविष्य न रहे लेकिन इन पर चर्चाय भी खुब होती रही इस जो इधर बीच हो रहा है, देखिए, इस समय पूरा दुनिया, पुरी दुनिया एक तरह से बंद है, पुरी दुनिया ग्लोबल हो चुकी है और बंद भी है, इस बंद दुनिया में टेकनोलोजी पूरी तरह से हम उस पर आधारित हो गए हैं, यह जो हम आप से चर्चा कर रह यह भी टेक्नोलोजी के मध्यम से कर रहे हैं तो पूरी तरह से हावी हो रही है टेक्नोलोजी बावजूद इसके आप पूरा सोशल मेडिया उठा के देख लीजिए कविताएं भरी पड़ी हैं खुद कोरोना पर कविताएं भरी पड़ी हैं यह बात इस और इशारा कर रही ह है कि दुनिया खत्म होने तक कविता रहेगी कविता कभी खत्म नहीं होगी यह और बात है कि यह चर्चाएं चलती रहेंगी कि साहित रहेगा कि नहीं रहेगा साहित की भूमी का रहेगी कि नहीं रहेगी तो कहीं न कहीं कविको यह चिंता है कविता के बहाने लेकिन एक ब कैय था तो वह कषितागे तो सोन चुके हैं तो आप खोद उनके मौस संूदेगा ! कविता एक उलान है शुडिया के बहाने कविता की उलान लेवाम मौन शुडिया क्या जाने झाम अब बाहरं वीतर इसगर ऊस घर कविता के पंख लगा उलने के मान्य कविता एक खिलना है फूलों के बहाने कविता का खिलना भला फूल क्या जाने बाहर भीतर इस घर उस घर बिना मुर्जाय महकने के माने फूल क्या जाने कविता एक खेल है बच्चों के बहाने बाहर भीतर या घर वगर सब घर एक कर देने के माने बच्चा ही जाने अब आप देखिए कि दो बातें सामने आई हैं एक तो ये कह रहा है कि कविता एक उडान है उसके मन में कविता की गुण यादार है कविता की विशेष्टा है कविता की पहली विशेष्टा कलपना उडान पहली विशेष्टा है उडान और यायों कहिए कि जो कलपना है जो चिडिया में भी दिखाई पड़ेगी चिडिया की भी एक विशेषता है उड़ान चिडिया उड़ती है तो चिडिया की उड़ान से कविता की उड़ान को मिलाने की पहले तो कवी ने कोशिश की है शुरुवात में कहा है तो चिडिया ज अगली पंक्ति में कहता है कविता की उड़ा भला शिडिया क्या जाने चिडिया पिर भी पीछे नहां पंडी आठा सकती है कविता हर जगा उड़ सकती है कविता की कल्पना आपको अंधेरी में मैंने कहा अतीत में वर्तमान में हर जगा जहां किसी की तृष्टी न जा रही हो जहां सूरज भी न पहुंचे रवी वहां पहुंचे कवी तो जहां सूरज की तृष्टी भी न जा रही हो वहां भी कवि कविता की उड़ान पहुंच सकती है, यानि अगर कविता की उड़ान से कल उसकी तुलना की जाए तो चिडिया की उड़ान फिर भी फिकी पड़ जाएगी, यानि कविता उससे बड़ी चीज है, कविता उससे अलग चीज है, अब एक और बात ध्यान देने की हिसमें, भला च अच्छा अच्छा भला तुम क्या जानो यानि आने सामने वाले को हम बहुत बेवकूब समझने या बेवकूब सावित करना चाहते हैं सामने वाले को कमतर सावित करना चाहते हैं तो हम कहते हैं भला तुम क्या जानो इस चीज को जो हम जानते हैं अपनी अनुभाव पर गु के लिए भला शब्दारा है भला शब्द उसने लिया कि भला तुम क्या जानो कविता की उडान भला चिडिया क्या जाने है कैसे नहीं हो सकती तो इस विशेस्टा की की गई गई है, जिसमें यह बात कही है, कि केवल चिडिया उड़ना तो जानती है, लेकिन कभिता की तरह वह फिर भी नहीं उड़ सकती, कभिता से वह फिर भी कमतर है. दूसरा जो बिमलिया है यहाँ पर कविने, वो फूल का है, फूल क्या करता है, कविता एक खिलना है फूलों के बहाने, कविता का खिलना भला फूल क्या जाने, बाहर, भीतर, इस घर, उस घर, बिना मुर्जाय महकने के माने भला फूल क्या जाने, यह धियान रखिए कि पहल क्या हो सकती है कविता की महक उसका अर्थ होगी फूल की महक सुगंध दूर तक जाती है जैसे वैसे ही कविता क्या अर्थ कविता की पहुंच बहुत दूर तक है सारे दुनिया में एक कविता पहुंच सकती है ऐसा भी हुआ है अनूदित होकर दूसरी दूसरी भाषाओं में कहां कहां तक उसकी पहुँच है आम लोगों तक भी पहुँच सकती है तो जैसे रामचरित मानस को ही याद कर लीजी रामचरित मानस थुलसिदास की कहां कहां उसकी पहुँच है पूरी दुनिया उसको जानती है कई भाशाओं में अनुदित हो चुका है तो ऐसी बहुत सी क कविता हैं दूर-दूर तक पहुंसती है, खुश्बूज की दूर-दूर तक पहुंसती है, यहां कवी कहता है कि फूल की तरह अगर उसकी मैं उसको सोचूं, तो उसमें भी महक तो है, कविता की एक महक है, फूल की एक महक है, लेकिन फूल मुर्जा जाता है, फूल की यह व तो पुर्जाय महटती रहती हैं, हमीशा रहती है, कभी नहीं रहता है इस दुनिया में, तब भी रहती है, नजाने कितने समय पुरानी कविताएं भी आज हमारे पास हैं, फूल आज खिला और कल नहीं रहेगा, उसकी खुश्बू जरूर रहेगे लेकिन वह नहीं रहेगा, लेकिन कविता में वह विशेषता है तो कविता फूल भी सिर्फ नहीं हो सकती, कविता चिडिया भी सिर्फ नहीं हो सकती भला सब्ध का यहाँ भी वही प्रयोक किया गया है जैसे मैंने पहले कहा, कि भई कही गुरूर एक गर्व की बात है, कि जो ये बात कविता में दिखाई पड़ रही है, वो फूलों में नहीं दिखाई पड़ रही है तीसरा जो बिंबाया है कि कविता एक खेल है बच्चों के बहाने बाहर, भीतर, यह घर, वह घर, सब घर एक कर देने के माने बच्चा ही जाने बहुत सुन्दर है कि बच्चा का जब जिकराया तो कभी कहता है कि अगर मैं कविता की तुलना बच्चे से करूँ तो शायद यह उचित होगा, क्योंकि बच्चा क्या करता है, बच्चा किसी सीमा को नहीं जानता है, न जाती की सीमा को, न गहर की सीमा को, न देश की सीमा को, न धर्म की सीमा को, तो उसके लिए माइने नहीं रखतरिष्टों की सीमा को भी वह नहीं जानता है, वह सिर्फ प् काविता के माइने तक पहुंचता है कि बच्चा बच्चे की कल्पना भी दुनिया में कहीं भी पहुंच सकती है बच्चा प्यार के दृष्टी से भी देखा जाते हैं वह दुनिया में उसके लिए कोई पराया नहीं हर कोई अपना है हर कोई उसके अपने करीबी है भाषा हो तो भी उसके लिए बहुत माईने नहीं रखती, कोई दूसरी भाषा हो, कोई दूसरी लोग हो, दूसरे जाती के लोग हो, दूसरे समुदाई के लोग हो, दूसरे धर्म के लोग हो, दूसरे देश के लोग हो, वो सब उसके लिए कोई माईने नहीं रखती, यानि कोई दिव माई भी हमारे पास आती चली जाती हैं, दिवारी भी हम बना लेते हैं, और उन दिवारों के भीतर हम कैद होते चले जाते हैं, जो बच्चे के लिए माइने नहीं रखती हैं, बच्चे की सीमा असीम है, वो किसी भी जगह जा सकता है, किसी के लिए भी कलपना कर सकता है, किसी से भी जहां कहीं से भी प्यार उसे मिला है उससे प्यार कर सकता है चाहे पशु हो पक्षी हो प्रकृती हो व्यक्ती हो वो हर किसी से प्यार कर सकता है बिना किसी भेद भाव के तो ये बात कभी कहता है चिडिया की अगर तुलना करूं तो वो भी कविता के करीब नहीं पहुं बहुत सुन्दर आपको मैं एक याद दिला दूं कि सुमित्रा नंदन पंत जो चायवादी कवी हैं। जब बाद में प्रगतिवादी हो गए चायवाद से थोड़ा सा आगे बढ़े तो उन्होंने कविता लिखी सुमन सुन्दर, विहग सुन्दर, मानो तुम सब से सुन्दर था। जब चड़िया हो, जब फूल हो, इन सब की अपनी सीमाएं हैं। लेकिन मनुष्य की तो कोई कलपना की सीमा ही नहीं है। वो कहीं भी जा सकता है, पुरी दुनिया में घुम सकता है और वो पुरी दुनिया को अपना मान सकता है। ये एक बहुत बड़ा इशारा है इस ओर भी कि हम लोग जो सांप्रदाइक चीजों में पड़े रहते हैं, जातिपाती में पड़े रहते हैं, कई तरह के भेदभाव में पड़े रहते हैं। इन सब से उपर उठकर एक मात्र मनुष्य है जिसे पुरी दुनिया को अपना मान करके चलता है। हम लोग सर्वधर संभाव की बात करते हैं, वसुधवे को टमवकम की बात करते हैं। लेकिन कहते हैं सिर्फ यह लागोग नहीं कर पाते हैं, यह अपने जीवन में नहीं उतार पाते हैं। यह बात कहीं न कहीं इस और भी इशारा कर रहा है इस कविता के माध्यम से। इस भी भाषा संबंधी मैंने जो बाते कहीं वो उस पर हम लोगो ध्यान देना चाहिए, भला जो आया है, संबोधित कर रहा है कि भला क्या जाने। तो यह क्यों आता है और आप प्रियोग करके देखिये खुद भी कि भला शब्द का हम कहां कहां और कब कब प्रियोग करते हैं। आप हिंदी के विद्यार्थी हैं, आप अच्छी तरह जानते हैं कि कवन सी परिस्तितियों में भला शब्द का हम प्रियोग करते हैं। भला एक भला का मतलब होता है अच्छा और एक भला का मतलब होता है कि वल संबोधित करने के लिए तो सवाल यह है कि हम कहां कहां और किन किन परिस्तितों में ऐसा प्रयोग करते हैं यह आप खुद करके देखिएगा और खुद एक और काम करके देखिएगा यह भी देखीगा कि कविता के बारे में जब बात करें तो कविता की तुलना हम किस किस से कर सकते हैं यहां तो कविने चिडिया से किया फूल से किया लेकिन मनुष्य बच्चा उसको उसके करीब लगा लिए आपको किस किस के करीब लगती है कविता, कैसे लगता है, ये बात हमें समझने की जरूरत है, और आप करके देखिएगा, हम लोग उसको जरूर चर्चा करेंगे, आज जिस दूसरी कविता पर हम चर्चा करने जा रहे हैं, वो दूसरी कविता है, बात सीधी थी पर, कोई दूसरा नहीं संग्रह का नाम है, उसी संग्रह में ये संकलित है, बात सीधी थी पर, अब इस कविता को अगर आप थोड़ा सा पढ़ कर देखें, बात सीधी थी पर एक बार भाशा के चक्कर में जरा तेड़ी फंस गई, उसे पाने की कोशिश में भाशा को उल्टा, पल्टा, तोड़ा, मरोडा, घुमाया, फिराया की बात या तो बने या फिर भाशा से बाहर आए, लेकिन इससे भाशा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई, सारी मुश्किल को धैरे से समझे बिना, मैं पीच को खोलने के बजाए, उसे बेतरह कस्ता चला जा रहा था, क्योंकि इस कर्तब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाश बीनों की चाबाशी और वहवा, आखिरकार वही हुआ, जिसका मुझे डर था, जोर जबरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई, और वह भाशा में बेकार घुमने लगी, हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगा ठोक दिया, उपर से ठीक ठाक, पर अंदर से न तो उसमें कसाव था, न ताकत, बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझे से खेल रही थी, मुझे पसीना पोस्ते देखकर कहा, क्या तुमने भाशा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा, बहुत सुन्द आपने देखी अभी, जो मैंने आपके सामने रखी, जो कवि कहने जा रहा है, वो कवि की कविता बता देगी, भाशा बता देगी, उसको जरूरत नहीं है अपनी तरह से प्रेयास करने की, खुता क्या है? कि जब हम बहुत ज़्यादा प्रयास करके किसी विशे को समझाने की कोशिश करते हैं, तो वो बिल्कुल अर्थहीन हो जाती है। प्रयास नहीं उसको अनुभव पर उतारना पड़ता है। जब वो अनुभव का हिस्सा हो जाता है, तो स्वैम ही वो इस तरह से प्रस्तूत हो जाता है, इस तरह से सहस्ता से अभिव्यक्त हो जाता है कि किसी समझने वाले को उतनी मुश्किल नहीं होती है। उस बात मतलब भाषा अगर हम उसको ले ले यहां पर, तो बहुत सीधी थी, कुछ कहने की खास बड़ी बात नहीं थी, बहुत सीधी साधी बात थी, जो कहना चाह रहा था कभी, बहुत सीधी सी बात थी, सामाने सी बात थी, सहसी बात थी, सहसी अनुभव था, लेकिन उस स पहर से अनुभाव को भाषा के चक्कर में जरा टेड़ी फंस गई अब आप सोचो एक बार सोचने की कोशिश करो कि आखिर क्यों कोई बात किसी की कही हुई हमें बड़ी आसानी से समझ में आ जाती है और कोई और बात उसी बात को कोई और व्यक्ति कह रहा है तो हमें नहीं स पाते हैं उसका बिलकुल यही कारण है कि वह भाषा के जाल बुनता चला जा रहा है कई बार भाषा के जाल हमें फसाते भी हैं यह ध्यान रखिएगा कई बार भाषणों में हम फस जाते हैं कई बार खोबसूरत भाषण हम जब सुनते हैं किसी के तो हमको लगता है क्या उसने देरा आप ध्यान रखें डियान करेंगे बें जन्यमों कि जब कभी ऐसा भाषन सुनते हो जब कभी ऐसीं कविता पड़ते हो या बाहवा करते हो घ्यान कि उसम्साइअ इसने कूछ भी ऐसा रहा कोई ऐसा बिंदू था कोई पी ऐस को जह आब दे जानने की कोशिश करना ये एक तरह का आप समझ लिए कसोटी है इस बात को जानने का कि उस बात में कितना दम था जो बात कही गई जो भाशन था या जो बात हमारे सामने बहुत बहवा की तरह लगा क्या बात थी उसमें क्या बात रह गई जो आपको बाद में भी हांट करता रहा, बाद में भी आपको कहीं न कहीं आपको याद आती रही, आपके इसमिरतियों में कहीं न कहीं रहा, जो बाद में भी इसमिरतियों में रहे जाती है बाद, वही दरसल बात होती है, अन्यता बेकार होती है, अन्यता उसमें कुछ नहीं होता है, वो शनबर के लिए आई और फुस हो गई, तो यहां जिस बात को कभी इशारा कर रहा है, उसी और इशारा कर रहा है कि भाषा के चक्कर में जरा टेड़ी परफंस गई, पूरा रूपक जो लिया है, एक कील का लिया है, पेज का लिया है, तो जैसे पेज को जब हम लगाते हैं, बढ़ई लगा रहा ह होता है आपको भी देखिएगा की जब पेच को हम लगा रहे होते हैं तो पेच की चूड़ी अगर घिस गई कड़बढ हो गई तो कई बार होуса किसी काम की नहीं रह जाती है और फिर हम उसको कीच की तरब कतर तो पेच को अगर केल की तरह इस्तिमाल करेंगे तो काम नहीं आएगी, बिल्कुल इसी बिम्ब को कवी ने लिया है, यह पूरा रूपग एक चल रहा है, जैसे कोई बच्चा हो, उसने हथावडा उठाया हो, कोई कील हो, और भाषा को देख रहा है, भाषा को बरतने के पु कोधानी से, क्योंकि अगर जो बढ़ई है या मिस्री है, जो पेच को लगा रहा है, तो पेच की चुड़ी को अगर नहीं जानता है, ठीक धंग से उसे कसना नहीं आता है, तो वो उसको कील की तरह कर सेगा, वो ठीक धंग से काम नहीं कर पाएगा, और फिर हमारे लिए वो काम चलाओं काम होगा, बिल्कूल इसी तरह से भाषा को बरतने वाला कवी साहेतिकार या कोई भाषा विद करता है, अगर भाषा को हम ठीक से नहीं बरत करते हैं, समवेधनशील होकर नहीं बरतते हैं, तो आप ध्यान रखिए, भाषा बेकार सी हो जाती है, उस पूरी कव मृतियों में आपके नहीं रह जाती है, तो आप मान के चलिए कि वह बिल्कुल बेकार है, अर्थ हीन है, अर्थ हमेशा महक की तरह, जैसे फूल की खुश्बू होती है, उस फूल की महक की तरह, फूल की खुश्बू की तरह बहुत देर तक आपका साथ देती है, बहुत द आप लोगों ने कई बार ब्लॉक्स वाले खेल बच्चों को दिये होगे आप देखते होंगे चोटे चोटे बच्चे आपके घर में होंगे, तो कई बार जोगता है, तो बच्चे जुझलाता है, और फिर इध़र उधर कहिं कहिं लगा कर, प्रेयोग करता लगता है, और प्रेयोग करके उस खोल गये, खेल को आखिर में जो आकृती बनानी है, उस आकरिती पर वहली आने की कोशिश करता है, कई बार हम उसकी सहायता करते हैं, जलाता है, इधर उधर लगाता है, बिल्कूल इसी तरह भार्षा के साथ भी होता है, तो कल्पना इसने ऐसी ही की है कवी ने, कि वह भी भार्षा के साथ खेल रहा है और भार्षा के साथ बरतन लेकिन आप एक बार ध्यान दीजिएगा, कि जब आप कोई भाशा के साथ खेल करते हैं, बरतते हैं भाशा को, तो यह ध्यान रखिएगा, कि कई बार प्रयोग करके देखने के बाद जुझलाते जरूर हैं, लेकिन प्रयोग करके देखने के बाद अर्थ की चमक मिलती है, आ पर भी वही बिंब लिया गया है, भाषा के साथ-साथ बात और पेचीदार. मैंने अभी आपको कहा कि कई लोग क्या करते हैं लच्छेदार भाषा. आपने सुना होगा कि लच्छे दार भाषा, विशे शन। लच्छेदार भार्षा बोलते हैं लेकिन उसमें कुछ भी अर्थ नहीं होता है कविता भी ऐसा करती है कई बार कविता हैं खासतोर से जो कवि सम्मेले नहीं कवि जिसको कहा जाता है आजकल हैं अधिकांश ऐसे करते हैं तो बहुत फूहरता भी होती है यह समवेदनश शिल्ता भी कई बार नहीं दिखाई पड़ती है तो और समवेदनश शिल भार्षा का प्रयोग वे करते हैं कई बार ऐसा भी होता है हमारा काम है ऐसे स्टूडेंट ऐसे विद्यार्थी हमारा काम है ऐसी चीजों पर दृष्टी रखना ऐसी चीजों पर नजर रखना तो ऐसी चीजों पर नजर रखते हुए हम क्या करेंगे हम उसको ध्यान दें और कहां सही प्रयोग उसका होना चाहिए कैसे होना चाहिए यह हमारा प्रयास होना चाहिए और अगर हम ऐसा करते हैं तो भाशा और मुश्किल होती चली जाती है फि तो क्या होगा वह बेकार हो जाएगा आप ना वह खुलेगा और ना वह कसेगा बलकि वह धीला हो जाएगा बिलकुल उसी तरह से भाषा के प्रयोग करते समय अगर हमें ठीक धंग से शब्दों की जानकारी नहीं है ठीक धंग से उसके प्रयोग की जानकारी नहीं है ठीक धं दिजिएगा कि अक्षर ऐसा ही होता है कि हम भी भाषा के साथ खेल करते हुए भाषा के साथ जादती करते हैं उसका सही प्रयोग हम नहीं कर पाते हैं और समवेधनशील प्रयोग हम करते चले जाते हैं तो इस ओर हमें ध्यान देने की जरूरत है फिर एक और बड़ी सुंदर बात इसने कही है बिंबाया है यह ऐसा कब होता है ऐसा तब होता है जब आपकी गलत बातों पर भी वाहवाही मिलती है जब आपके गलत प्रयोगों पर भी जब आपके और समवेधनशील प्रयोगों पर अर्थ को समझने की ना कोशिश करते हुए केवल भाषा के चमतकार पर वाहवाही मिलती है तो भाषा के चमतकार मैंने भाषन का जिक्री किया आपके सामने मैंने ऐसे बहुत से चीजों की जिक्री किया कविता भी हो सकती है तो कई बार वाहवाही हमें मिलती है और हम ऐसी ही भाषा प्रयोग करने लगते हैं यानि जो सामने वाले को अच्छा लग रहा है वैसी भाषा बोलते जाना वैसी भाषा प्रयोग करते जाना हमारी आदत बनती चली जाती है तो वो हमें ऐसी भाषा प्रयोग करने पर ज्यादा बल देते हैं और कह सकती है उस दिशा में हमें ले जाते हैं तो यह भी एक कमी है जिसकी कारण हम लोग यानि मुरिती में जो रह जाए, जो इस मुरिती में हमेशा याद रहे, वो दरसल अर्थ की ओर ले जाने वाली भाषा होती है, यह उसकी सबसे बड़ी कसोटी है, आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था, तो कुल मिलाकर के जो बिम चल रहा है, कि पेंच को जब ज्यादा कसने कोशिश करेंगे, तो वो बेकार सी हो जाएगी, तो बिलकुल भाषा को जब ज्यादा प्रेयोग करने की कोशिश करेंगे, तो भाषा कोई माइने नहीं रखेगी, अर्थ उसका कोई माइने नहीं रहा, इस तरह से कविता की अंत की ओर कभी पहुँच रहा है, उपर से उन्ने की कोशिश करिएगा, हर कविता में कोई न कोई एक ऐसा बीज वाक की मिल जाएगा, बीज शब्द मिल जाएगा, जो पूरी कविता को खोलने में मदद करता है। एक दो बाते हम भार्षा पर बहुत जो जरूरी है, मैंने कहा कि वो उड़ने के माने ये सब आप करें ही, भार्षा को सहुलियत से बरतने के क्या मायने होते हैं, यह भी देखने की कोशिश करिए, जानने की कोशिश करिए, एक जो बिम्बो और मुहावरों का मैंने अभी जि प्रियोग होता, तो आप इन मुहावरों को इकठा करिए, और कहा कहा किन-किन संदर्वों में ये मुहावरे प्रियोग होते हैं, इसको भी जानने की कोशिश करिए, एक आप के सामने सिर्फ रख रही हूँ, कि 4-5 मैंने रखे हैं, बात की चूड़ी का मर जाना, बात की प किस से क्यों मैच कर रहा है, कौन कितना करीब है, अर्थ के क्यों करीब नहीं है, थोड़ा सा में एक-दो उदारन देकर समझाने की कोशिश करींगी, कथे और भाषा का सही सामन्जस से बनना, मैंने आयरो दिया हुआ है, बात का बन जाना का ज्यादा करीब किस से इस इंजचकरों में हमना पढ़े, कथ और भाषा दोनों मैच साथ है, sociedade करीब है, जैसे बात की चुड़ी मर जाना के करीब या आगे सामने वाले वाक्यों में कौन सा बाख के जादा करीब है, और क्यों, ऐसा नहीं है कि बाकी और अर्थ नहीं दे रहे हैं, सारे अर्थ उनकी विशेश्टा बताएंगे लेकिन आप ये ध्यान देने की कोशिश करिए कि कौन सा वाक्य जादा उसके करीब है यानि भार्षा की बारीकियों को जानने के लिए यह भी ध्यान दिजी कि सबसे जादा करीब सबसे जादा अर्थपूर्ण ढ़ंग से अभी वेक्त करने वाला वाक्य कौन सा है तो भार्षा की बारीकियों को भी जानिये बात सीधीती पर जैसी कविता या कविता के बहाने जैसी कविताओं के माध्यम से भार्षा की बारीकियों को समझने का भी उसर ये देती है उस ओर आप जाईए और भार्षा के बिद्यार्थी के नाते और ज़ादा यह जरूरी हो जाता है कि हम भाषा को प्रियोक करते समय, बरतते समय, मैं बार बार बरतते करी हूँ, यानि प्रियोक करते समय, उसको हमेशा इस ओर ध्यान दें, यह कविता इस ओर इशारा करें, कुछ हमने आपको सुझाये गति बिदिया, कुछ आप खुद करके और प्रयोग करके देखिएगा बात के मुहावरों को उठा कर देखिएगा और जगर जगर प्रयोग करके देखिएगा और अपने भाई, बहन, मा, पिता और अपने आसपास वालों से जानने की कोशिश करिएगा कि कहां सही धंग से यह प्रयोग हो सकता है वैसे तो कई जग झाल झाल झाल